RRB NTPC result के रिगार्डिंग एक बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। रेलवे ने डीवी का एडमिट कार्ड का लिंक जारी कर दिया है लेवल सिक्स के लिए। रेलवे ने 17 सितंबर का डेट दिया था रेस एडमिट कार्ड के लिंक का, लेकिन रेलवे ने समय से पहले यानी 16 सितंबर को ही एडमिट कार्ड का लिंक जारी कर दिया है। तो यहाँ रेलवे ने काफ़ी जल्दी दिखाई है। तो बात करें कि रेलवे का ये तो लिंक जारी हो चुका है, तो सेकंड dv list कब तक आ चुक सकती है, जबकि 26 से 30 तारीख तक फर्स्ट लिस्ट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। साथ ही साथ लेवल फाइव का रिजल्ट कब तक आएगा और लेवल थ्री और टू का रिजल्ट कब तक आ सकता है, और अगर सबका रिजल्ट आ गया तो फाइनल मेरिट लिस्ट के बाद स्टूडेंट की ज्वाइनिंग कब तक हो सकती है, इन सारे टॉपिक पे बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। तो सबसे पहले बात करते हैं लेवल सिक्स का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो लेवल सिक्स में लेवल फाइव के मुकाबले नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स कम है, तो भी चार दिन का समय रेलवे ले रही है, यानी आपका 26 से लेकर 30 सितंबर तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस रेलवे का चलेगा। अब बात करें सेकंड dv list की, तो ऐसा हो सकता है कि रेलवे 30 तारीख को डीवी खत्म हो जाने के बाद वन वीक के अंदर सेकंड dv list निकाले। हालांकि सेकंड dv list में नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स कम होंगे तो ये दो से तीन दिन में करवा लिया जा सकता है, लेकिन second DV list one week के अंदर निकालने के बाद फिर रेलवे दस दिन का समय देगी इनको अपना डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने के लिए। तो सेकंड dv list वालों का पंद्रह अक्टूबर से पहले किसी हाल में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होता नहीं दिख रहा है। बात करें तो उसके बाद लेवल फाइव का रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो सेकेंड वीक तक तो आपका सिर्फ डीवी सेकंड लिस्ट वाले का डीवी चलते रहेगा। तो लेवल फाइव का रिजल्ट उसके एक सप्ताह बाद यानी आपको 20 से 25 अक्टूबर तक रिजल्ट देखने मिल सकता है। उसके बाद रेलवे मिनिमम 10 दिन का टाइम देगी डॉक्यूमेंट बनाने के लिए, और चूंकि लेवल फाइव में नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं लेवल सिक्स के कंपेयर में, तो ऐसा भी हो सकता है कि इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक सप्ताह तक यानी सात दिन तक चले। तो ये आपका होते होते नवंबर फर्स्ट वीक तक तो जाएगा ही लेवल फाइव का। अब रेलवे ने इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी है, हो सकता है कि लेवल फाइव का भी सेकंड dv list निकाले तो ये आपका और भी लंबा चल सकता है। लेकिन अगर हम मान के चलें नवंबर फर्स्ट तक लेवल फाइव कंप्लीट करवा लिया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो उसके एक सप्ताह बाद यानी पंद्रह नवंबर के बाद आपको लेवल थ्री का रिजल्ट देखने मिल सकता है। इसमें भी रेलवे दस दिन का टाइम देगी, यानी पच्चीस से तीस नवंबर या फिर आप बोल दिए दिसंबर फर्स्ट वीक तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेवल थ्री का कंप्लीट करवाया जा सकता है। और इसमें भी फिर रेलवे कुछ समय लेगी, यानी कि सेकंड लिस्ट भी इसमें निकाला जा सकता है। और उसके बाद दिसंबर के अंत तक यानी दिसंबर कंप्लीट होते होते ही आपको लेवल टू का रिज़ल्ट देखने मिलेगा और फिर उस पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा कराया जाएगा। तो यहाँ तक तो हम देख रहे हैं कि पूरा का पूरा साल यानी दिसंबर लास्ट तक चला जाएगा, सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाते करवाते जैसा रेलवे प्रोसेस से चल रही है। अगर बहुत तेज़ भी किया जाए तो भी दिसंबर पंद्रह तारीख तक देख के पहले ये होने वाला नहीं है। तो स्टूडेंट की ज्वाइनिंग कब तक हो सकती है? तो अब बात करें इसमें रेलवे दो तरह से चल सकता है। पहला ये होगा कि देखा गया कुछ दिन पहले कि रेलवे में स्टेशन मास्टर स्टाफ ने स्ट्राइक कर दिया गया था क्योंकि उन्हें बारह-बारह घंटे काम करना पड़ा था और छुट्टी भी नहीं मिल रही थी क्योंकि एम्प्लॉय कम है रेलवे में और उन्हें ओवर टाइम करना पड़ रहा है। तो रेलवे यूनियन को ये बोल के समझाया गया कि जल्द ही जल्द हम लोग जो है न्यू रिक्रूटमेंट वाले को ला रहे हैं और उनका ज्वाइनिंग करवा रहे हैं, तो ये स्ट्राइक को रोका गया। तो मान के चलिए कि स्टूडेंट को भी जल्दी है, लेकिन रेलवे भी इसमें जल्दी दिखाएगा और स्टेशन मास्टर की जल्द से जल्द ज्वाइनिंग करवाएगा। बात करें स्टेशन मास्टर की तो इसमें प्रोसेस चलता है पैनल का, यानी पहले पैनल वन निकाला जाता है, फिर पैनल टू और पैनल थ्री, इस तरह से नंबर ऑफ पैनल चलते रहता है। ऐसा इसलिए करवाया जाता है कि रेलवे के पास उतना ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं होते हैं एक साथ इतने सारे कैंडिडेट्स को ट्रेनिंग देने के लिए। जैसा हम पहले लोको पायलट एएलपी में और टेक्नीशियन में भी देख चुके हैं कि काफ़ी दिनों तक पैनल आते रहता है। तो पहला पैनल में कैंडिडेट्स का ट्रेनिंग होगा, फिर सेकंड पैनल, फिर थर्ड पैनल निकालेगा। पहले प्रोसेस में रेलवे ये कर सकती है कि level five, level three, level two, level four का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलते रहे, साथ ही साथ रेलवे मेरिट बना के पैनल भी निकाले, तो ये सबसे अच्छा रहेगा रेलवे के लिए भी और स्टूडेंट के लिए भी। हम स्टूडेंट का भी समय कम बर्बाद होगा और रेलवे को भी स्टाफ की पूर्ति समय से हो जाएगी। ये अगर होता है तो ये बेस्ट तरीका रहेगा। सेकंड प्रोसेस ये हो सकता है कि रेलवे सारा का सारा पोस्ट पे रिजल्ट निकाल दे और सबका रिजल्ट निकालने के बाद मेरिट दे दे और फिर जाके अगले साल से यानी 2023 से पैनल निकालना शुरू करें और धीरे एक साथ पैरेलल, या फिर पहला ऐसे भी कर सकती है कि पहले लेवल सिक्स का सारा पैनल निकालें, फिर लेवल फाइव का, फिर लेवल थ्री का, लेवल टू का, या फिर रेलवे ये भी कर सकती है कि लेवल सिक्स का पैनल, लेवल फाइव का पैनल और धीरे धीरे हर एक पोस्ट का पैनल निकाले और ये पैरेलल ट्रेनिंग चलता रहे। इस बारे में रेलवे ने कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन स्टूडेंट्स के हित में यही रहेगा कि रेलवे जो है वो पैनल निकालते रहे, साथ ही साथ इन सारे पोस्टों पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलते रहे। अगर आपने भी अपना डॉक्यूमेंट रेडी नहीं किया है तो आप सारे डॉक्यूमेंट रेडी कर लें। रेलवे ने डीवी के लिए चौबीस डॉक्यूमेंट मांगे हैं, वो क्या क्या है उनकी लिंक मैंने दे दी है। आप Telegram जो ग्रुप में जाके जुड़ जाएं और वहां जाके आप ये देख सकते हैं। आपको और भी कुछ सवाल पूछने हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।